आज के रोगेटे फिर में है यह समोसे बनानास और उसकी चाय रेडी है आज बहुत बारिश यह तो बिल्डिंग का सोलार में पानी गरम नहीं तुमने पानी भी गरम करने रखा है आज मैं अपने साथ नाश्ते में दूद और समोसे लेकर जाओंगी क्यूंकि नहीं मुझे टाैम नहीं है आज लेट हो गया है फृ Awards थो इसके लिए रोटी बना दी है मैंत और जसमें पूरी बना तुमेर उसके रे मिनी कडी बनाई है मैं यहां पर मीनी कुकिम बहुत करती क्योंकि मुझे उसके थोड़ा थोड़ा बनाना रहता इसलिए तो छोटी सी कड़ाई में छोटी सी उसके टेस्ट के अकॉडिंग कड़ी बना दी है मैंने जो से बहुत पसंद है शर्बत ये साथ में नीबू शर्बत जो इसका फेवरिट है और ये मालास का रैडिमेंट नीबू पानी है उसके अंदर पानी डल दो ये भी खतम हो गया है तो इसको में डाल दे तो इसमें अब ये पानी डाल के इसका नीबू शर्बत बना दीको और ये बॉटल रडी है यह बॉटल का शेप इसले ऐसा क्योंकि यह गिर गई थी मुझसे तो विचार भी कभी सिधा ही नहीं हो पाया गा तो आज देखें यह मेरे हस्बंड आज के उरी के पापा मैं हमेशा बोलती वो मेरी हेल्प करते ता साक्षा देख लीजिए और कैसे हेल्प कर रहे है पूरी सबजी उन्होंने बनाई सिल काटी है मैंने आज रोटी भी यही बनाएंगे नहीं है मैं ही बनाऊंगी तो मैं अभी साइड के काम कर लेती हूँ और यह सबजी अभी चक के हम बताएंगे कैसी बनी है सबजी तो बहुत अच्छी बनी थी तो हमने खाना खा लिया और अब मैं आई हूँ नागेश्वर मंदिर में दर्शन करने के लिए यहां मैं रोज आती हूँ मंदिर में दर्शन करने के लिए इसका मैंने एक स्पेशल वीडियो भी बनाया है जिसमें मैंने यहां के मंदिर के सारे भगवान के आपको भी दर्शन करवाए है कियोरी भवानी माताजी के मंदिर में जाने की जित कर रही थी तो return में हम इस मंदिर में आए हैं इसका भी मैं व्लॉग आपको ज़रूर बना के दूंगी अगर आप मुझे बोलोगे तो नहीं नहीं भगवान जी के व्लॉग के लिए for watching my video I hope मैं आप सब के दिल में धिरे धिरे आ रही हूँ बस रही हूँ आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं so till then see you take care bye bye और इसे के साथ मैंने आपको यहां के परिक्रमाग भी करके दे दी है मन देखी bye bye